Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो अभी आपका RRB NTPC का फिफ्थ जनवरी का शिफ्ट वन का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम देखेंगे उन क्वेश्चंस के आंसर भी देखेंगे, उनकी डिटेलिंग भी देखेंगे और यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस आपके ऑफकोर्स हंड्रेड परसेंट जेन्यून है। सो सीधा शुरू करेंगे सेशन को, ठीक है। और यहाँ पर हम क्वेश्चन को देखेंगे सही, उसके साथ आंसर भी देखेंगे और उनकी डिटेलिंग भी देखेंगे, ठीक है, एज ऑलवेज। तो यहाँ पर आपको करना क्या, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, PANACEA फॉर COMPETITIVE EXAMINATIONS ये सर्च कर लेना, आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, इसको ज्वाइन करना, पीडीएफ वगैरह यही मिलेगी। तो अब मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, उनके आंसर्स बताता जाऊंगा, बड़े ध्यान से आप सुनना। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी इसे रिप्रेजेंट किसने किया, ठीक है, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। तो यहाँ पर आपको दो तीन बातें पता होनी चाहिए, कब हुई, तो 1931 में हुई। अब यहाँ पर अगर आप रिप्रेजेंटेशन की बात करोगे तो यहाँ पर अगर आपसे बोला जाए कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जो है, इंडियन नेशनल कांग्रेस को किसने रिप्रेजेंट किया, तो महात्मा गांधी ने किया, ठीक है। और अगर आपसे यहाँ पर ये पूछा जाए कि जो वुमन थी, ठीक है, जो वुमन थी उन्हें अलग से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया, किसके द्वारा किया गया, तो सरोजनी नायडू के द्वारा, ठीक है। तो सरोजनी नायडू ने क्या किया भाई, वुमेन्स को जो है यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन किया, इस बात को ध्यान में रखना। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया था कि जो बृहदेश्वर टेम्पल है, एक बार मैं यहाँ पर आपका लिख भी देता हूँ, जो बृहदेश्वर टेम्पल है आपका ये कहाँ पर है, तो बृहदेश्वर जो टेम्पल है वो है आपका तमिलनाडु में, ठीक है। कहाँ पर है, तमिलनाडु में है और तमिलनाडु के तंजौर में है। कहाँ पर है, तमिलनाडु के तंजौर में है। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पर आपका पूछा गया था जो लीफो है, लीफो का फुल फॉर्म क्या होता है, ये कंप्यूटर में बेसिकली आपका यूज किया जाता है या लीफो। तो लीफो का फुल फॉर्म होता है भाई यहाँ पर आपका लास्ट इन, देखो यहाँ पर क्या होता है, लास्ट इन और फर्स्ट आउट, ठीक है, क्या होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट होता है। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, देखो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि यहाँ पे जो न्यूरॉन्स होते हैं ना, न्यूरॉन्स में जो आपकी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, न्यूरॉन्स में जो आपकी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है ये कहाँ पर होती है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपको पता है माइंड में न्यूरॉन्स होते हैं छोटे छोटे, उनमें क्या होती है, इंफॉर्मेशन जाकर के स्टोर होती है। तो न्यूरॉन्स में आपने देखा होगा ऐसे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम डेंड्राइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डेंड्राइट बोलते हैं। और डेंड्राइट में ही जो है आपकी इंफॉर्मेशन जाकर के स्टोर हो रही होती है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अच्छा भी है, इसको ध्यान में रखना। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन देखो, ये आपका पूछा गया था कि जो यूएन है, ठीक है ना, यूनाइटेड नेशंस है, इसके एट्थ सेक्रेटरी जनरल कौन है, ठीक है, एट्थ सेक्रेटरी जनरल का नाम पूछ लिया। तो जो एट्थ सेक्रेटरी जनरल थे वो थे 2016 में, ठीक है, कब थे, 2016 में थे। नाम था बान की मून, ठीक है, क्या नाम था, बान की मून नाम था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया कि ओल्डेस्ट पोर्ट ऑफ इंडिया कौन सा है, ओल्डेस्ट पोर्ट ऑफ इंडिया। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको सीएचएसएल के करंट अफेयर कराते टाइम बताया था, ये फरवरी का करंट अफेयर है बेसिकली।
अब कैसे ये करंट अफेयर में आया, क्योंकि ये जो ओल्डेस्ट पोर्ट है ना कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट, इसका कुछ हिस्सा लीज पे उठा दिया गया था लंदन डॉकयार्ड्स को, ठीक है। तो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट जो है आपका सबसे पुराना पोर्ट है, ठीक है, इंडिया का। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन इन्होंने पूछा है, करंट अफेयर की जो स्टैटिक जीके है वो उठा ली इन्होंने, ठीक है। तो अब देखो सेवंथ क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया था कि जो न्यू ईयर होता है तमिलनाडु का उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। तमिल जो न्यू ईयर होता है, तमिल न्यू ईयर जो होता है उसको क्या बोला जाता है, तो तमिल न्यू ईयर को बोला जाता है पुथांडू, ठीक है। क्या बोला जाता है, पुथांडू बोला जाता है, ठीक है। क्लियर है, इस बात को ध्यान में रखोगे भाई। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, एट्थ नंबर का क्वेश्चन देखो, इसमें आपका क्या पूछा गया था कि जो खिलाफत मूवमेंट है इसको लेड किसने किया, ठीक है। क्या क्वेश्चन था कि जो आपका खिलाफत मूवमेंट है, क्या था खिलाफत मूवमेंट, इसको लेड किसने किया, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो खिलाफत मूवमेंट को लेड किया था यहाँ पर मौलाना मोहम्मद अली ने। किसने किया था, मौलाना मोहम्मद अली ने किया था। अब क्वेश्चन ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि जो खिलाफत मूवमेंट है ये कौन से ईयर से लेके कौन से ईयर तक चला, तो ये चला 1919 से लेकर के 24 तक। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन अब हम देखेंगे। देखो नाइन्थ क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि जो ओल्डेस्ट, अब देखो ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा कंफर्म नहीं है, इस क्वेश्चन में पूछने की क्या कोशिश करी है। आ, देखो ओल्डेस्ट या तो आपसे बॉक्साइट ओर पूछी इंडिया की, बॉक्साइट ओर के बारे में पूछा है, या फिर आपसे ओल्डेस्ट यूरेनियम ओर पूछी है इंडिया की। अब मुझे इसमें से आप एक बार क्लैरिफाई करके बताना कि क्वेश्चन आया क्या था जिन्होंने एग्जामिनेशन आज का दिया हो, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन फिर आपका यहाँ पर क्या पूछा गया, देखो आ, ये था आपका जो शेड्स ऑफ सेफ्रॉन करके बुक है, ठीक है, शेड्स ऑफ सेफ्रॉन करके एक बुक है, और अगर मैं बात करूं इसकी सब लाइन की तो ये है from Vajpayee to Modi, from Vajpayee to Modi करके है ये बुक। तो इस बुक की ऑथर कौन है, तो ये है सबा नकवी, ठीक है। सबा नकवी की एक बुक और पूछी जा चुकी है ऑलरेडी, ये दूसरी बुक है जो सबा नकवी की पूछी गई है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इलेवेंथ क्वेश्चन आपका पूछा गया था यहाँ पे कि जो इंटरनेशनल डांस डे है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, कब मनाते हैं बेसिकली इंटरनेशनल डांस डे, क्या है भाई इंटरनेशनल डांस डे जो है ये आपका कब मनाया जाता है, 29 अप्रैल को मनाया जाता है एवरी ईयर, ठीक है, कब मनाया जाता है, 29 अप्रैल को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया था कि जो अपना स्टोमक होता है, स्टोमक में कौन सा एसिड आपका सिक्रेट किया जाता है, ठीक है, स्टोमक में कौन सा एसिड है जो कि सिक्रीट किया जाता है, तो स्टोमक में आपका जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है ना, क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यानी कि जो एच सी एल है ये सिक्रीट किया जाता है कहाँ पर, स्टोमक में।
अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो थर्टींथ वाला क्वेश्चन देखेंगे, इसमें आपका पूछा गया कि जो ला लीगा, देखो ये है आपका जो ला लीगा है, ला लीगा 2020 ये किसने जीता, ठीक है, ला लीगा 2021 बाई इसको किसने जीता ला लीगा 2020 को, तो ये जीता है भाई, वेट अ सेकंड, देखो ये जीता है रियल मैड्रिड ने। किसने जीता है? रियल मैड्रिड की जो टीम है इसने आपका ला लीगा 2020 जीता हुआ है, ठीक है। और अब देखो ये क्वेश्चन हो गया आपका। फिर एक क्वेश्चन आया था आपका यहाँ पर, वेट अ सेकेंड, नहीं थोड़ा सा हम यहाँ पे नीचे आते हैं। देखो फोर्टीन्थ नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो सीएसएस होता है इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो सीएसएस की फुल फॉर्म होती है कैस्केडिंग, ये होती है आपकी कैस्केडिंग स्टाइल, कैस्केडिंग स्टाइल, और अपना ये जो एस है, एस से हो जाता है शीट्स, ठीक है। क्या हो गया? कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स हो गया। तो ये तो कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मेरे पास में अभी तक पहुंच पाए हैं जिन बच्चों ने एग्जामिनेशन दिया। इसके अलावा अगर आपने एग्जामिनेशन दिया है तो नीचे अपने कमेंट करके क्वेश्चंस जरूर बताएं, ठीक है, आपको जो जो क्वेश्चंस आए हों आपके एग्जाम में। इसके अलावा आप क्या करोगे, पीडीएफ का मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है, पीडीएफ आप देख सकते हो। इसके अलावा आपका 10 पीएम को एक सेशन आएगा जिसमें कि मैं आपको शिफ्ट 1 में जितने भी क्वेश्चंस आए होंगे, शिफ्ट 2 में जितने भी क्वेश्चंस आए होंगे, दोनों मिलाकर के करवा दूंगा। तो अराउंड 70 क्वेश्चंस आ जाते हैं आपके डेली के डेली जो है रात तक, क्योंकि कुछ बच्चे क्या करते हैं ना, बाद में क्वेश्चंस भेजते हैं या फिर कुछ क्वेश्चंस बाद में आते हैं। इस तरीके से आपके सारे के सारे क्वेश्चंस जो है हम देख रहे होंगे रात तक। ऑलराइट, तो यहीं पर मैं जो है सेशन को एंड करता हूँ। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye and all the best.